हिंदू, हिंदू सामपर दाइकता नहीं, हिंदू रास्तियता का प्रफीक है और भारत की रास्तियता का प्रफीक शिंदुत्र को पत्नाम करोगे उसकी कीमत चुपानी पड़ेगी इन लोगों को और इसलिए महदे मैं आप सब के मात्यम से एक बार कहना चाहता हूँ अगर भारत को समझना है तो मैं भारतिय स्मित्ता को पैचानना पड़ेगा और भारतिय स्मित्ता को पैचानना है तो स्वामी विवेकानन्द के बारे में आप जान लीजिए स्वामी की विवेकानन्द ने एक बात कही थी कि गर्व से कहो मैं हम हिंदू है स्वामी विवेकानन्द ने एक बात कही थी कि गर्व से कहो हम हिंदू है स्वामी विवेकानन तो सामप्रदाइग नहीं थे स्वामी विवेकानन तो किसी पार्टी के नहीं थे स्वामी कब विवेकानन ने तो भारत का प्रगनिद्टों किया था पुरी दुनिया के अंदर और दुनिया के अंदर जो हिंदू उसे कस्मीर से निकाला जाता है एक भी बार इस सदन में चर्चा नहीं होती है लिए इन लोग का मूनी खुलता जब कस्मीर से साड़े तीन लाकी संख्या में कस्मीरी पंडिक निकाले जाते हैं के लोग नहीं बोते बिसमे को हजार बारा में असम के अंदर तीन महिनों तक बुड़ो चंचापि के लोगों को मारा जाता रहा कोई नहीं बोला भादे खोगा कोई नहीं बोला जम्मो कस्मीर के बाद, जम्मो कस्मीर के हिंगों के मारने पर पस्मीरी पंडितों को उनके घरों से बेदेखल कर जिया गया एक भी बार ये लोग बोले नहीं, इनको फीड़ा नहीं हुई, दुनिया के अंदर ये अपने अपने विर्मा उतारा था, जहां पर अपने ही देश में अपने ही जानने वाली लोग बिस्टापी ठोकर के खाना बदोस की चिंदे की चीरे हैं, उस सर्मना घटना की निंदा एक भी बार इन लोगों ने नहीं की, मुपई के दंगों पर इन लोग मौन रहे, जमसेटपुर और भागलपुर के दंगे एक टॉंग्रेस के समय हुए थे, एक भी बार इन लोगों ने उस पर चिंदा ब्यक्त नहीं की, और तोर 1984 में इस देश के अंदर, जिन सिट गुर लोगों का योगदान इस देश को बचाने, इस देश की बार्म और संस्क्रिटर इस देश के समाच को बचाने में बहुत मैत्वपूर थी, उन सिट्पा के कतलियाम पर भी इनको सर्मन महसूस नहीं होती है, और आपके लोग इस देश के अंदर बात करते हैं सामप्रताइक सहार्द की, इनका पुरा चेरा सामप्रताइक हिंसा से रंगा हुआ है, सामप्रताइक एसेंडे से रंगा हुआ है और इसलिए बहुंदो मौदय इस देश के अंदर असम में क्या हो रहा है, बांगलादेशी गुस्पेटिये इन लोगों के अपले हो गए, और इस देश मे जोखों वर्टों से पहने वाला स्वंधाय उपर आया हो गया इस रेस के अंदर वादए आसम में बैंगला टेसी घुस्पेटियों के खारन कोकरा चाट कि अन्ध्र में आड आंध्र में आड औरुस tenda 갖고 इंड भाइब हुष्या अध्र होंसर, ऑजिए टुडवला, हsome अडवा टो ने खुट है कि अजिए ने प्र उर्ओित बिट्वक्र 근े में इन्स से इंड बाज में ऐसे में 195 मिन से अखुड़ में token 2230 नहांचाट बाटना सब्सक्राइब की तुछ ये रखर्ष भाटना ही जुचनाटी रखर्ण वे क्ष़िट सब्सक्राइब गिज्णाट वे बाल रखर्णाटrekत युच्छाट्ट सब्सक्राइब की तो लुच्छाट प्रण्टेश्ट में ग्युच्छाट थाल कि आप so the member is speaking and giving some figures you are disputing that figures no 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 in your speech you can say there is no really there is no none out of them you during your speech you can speak during your speech you can counter it when your time comes when your time comes you can at that time can dispute it it continues you are connecting on counter पाद्धक्स महज है, सच्चाई कρवी होती है, और करवी सच्चाई ये लोग स्विकार करने को तयार नहीं, क्योंकि ये लोग उस बिमारी से स्वें थ्रस्ट हो चुके हैं ये विमारी नोने पुरे देश को दी है और इसलिए ये लोग उस सचाई को स्विकार नहीं कर सकते कस्मीरी बंडितों के निस्कासन पर और कस्मीर पे हुए अच्चार पर ये लोग मौन थे वैं तो 2011 पारे में असम के अंदर देख रहा था तीन वहिनों तक लगातार दंगे होते रहे इन लोगों ने एक भी बार सदन में चर्चा नहीं कराई असम चलता रहा और तो और कॉंग्रेस के लोग एक बार तो असम कही मुख्यमंत्री को वो गत्टगरे में खढां कर देगे लोने बोरो लोगों के बारे में केसे बोल स्मीं के बोले हैं पूरे बंगाइस के अंदर आज और और गॉबरी जिरान और भर्वेटा चिले जो हिंसा की सरवाधिक चपेट में है इस सरवाधिक चपेट में जो जिले है वे इसलिए है क्योंकि बांगला देशी बुस्पेटी वहाँ पर आगर के जमीनों पर कबजा किये है इन लोगों ने वर्क परमिट के साथ-साथ उनके रासन कार बनाए है और बेस्तरमी के साथ बेस्तरमी के साथ फिलगा देशी वहाँ पर उनके साथ करवाया है मोदे और तोर हम किसी और बात में नहीं जाना चाहते है मैं पोच्छना चाहता है कॉंग्रेस से और कॉमनिस्टों से भी कोयम टोर और बैंगलूर धमागों का जो अभ्युक्त है उस दुर्दान्त आतंगबादी के लिए बिधान सभा का सत्र स्पेशल सत्र बुलाया जाता है दोनों गल एक साथ मिन तर के पील करते हैं कि इसको छुड़वाओ एक क्या यही स्ट्र है क्या इनका यही स्ट्रेजंडा है क्या यही इस देश में यही स्ट्रेजंडा है और इस देश के अंदर इस देश के अंदर वोबे इस देश के अंदर क्या हुआ हम भूले में वोबे 11 अगस्त 2012 को मुमई के आजाद मेदान में जो कुछ हुआ वो बे आजाद मैदान की घटना क्या थी आजाद मैदान में रोयांग मुस्लिम जो बर्मा में थें उनके बीच में और वहां के बौद्बों की बीच में वहां पर हिंसा हुई दंगे हुई यह मामला मैनमार का है भारत का नहीं लेकिन मैनमार की घटना में दंगाता होता है आजात मैदान मुंबई में ये लोग मौन रहते हैं वास से इसमारत तोड़ा जाता है फुलिस के जवानों को मारा जाता है मीडिया कर्मियों को मारा जाता है उनके साथ साथ पूरे में दंगे होए उनके साथ उक्षर प्रदेश के अंदर बरेली में, लखनों में, कानपूर में, इलाबाद में दंगे हैं ये लोग मौन रहे, इन लोगों ने कभी उस पे आवास नहीं लगाई ये लोग मौन रहे इस घटना पर, ये वही लोग हैं, जो आजात मैदान की घटना पर मौन थे और बाबा राम देव पर उन सत्यागरियों पर ये लोग रामला मैदान पर लाथी चार्ज करके बेसमी के साथ फंदे मात्रम कान करने वाले देश बक्तों पर लाधी चार्ज करते हैं ये लोग देश के अंदर सामपरदाई की घिंसा की बात करते हैं सामपरदाई की घिंसा किसमे फैलाई है कौन भला रा इस देश के अंदर तोन इस देश के दिनर सच्चर कमेटी के नाम पर समाच को बांटने का कारे कर रहा है इन लोग ने साम परदाई कादार को निस्व सेतालिस में देश को बांटा है और आपकुना देश को पांटे की साजिस के काथ प्राकिस्तान के सेंटर पर ये लोग तारी कर रहे हैं